हेलो फ्रेंड्स, क्या आप Export करने के लिए कंट्री ढूंढ रहे हो कि सर कौन सी कंट्री में Export करें? तो यहाँ पे वीडियो में आपको बताऊंगा export opportunity in Japan. Yes, Japan बहुत ही अच्छा कंट्री है और आप उसमें Export कर सकते हो। जापान जो है दुनिया का थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी है। अमेरिका एंड चाइना के बाद जो है जापान का नंबर आता है और इंडिया से भी जापान आगे है। हम बात करें यहाँ पे Export अपॉर्चुनिटी इन जापान की, तो इंडिया का और जापान का जो है political relation and business relation बहुत ही अच्छा है और बहुत ही मजबूत है। जापान का बहुत ही अच्छा इन्वेस्टमेंट, मतलब थर्ड लार्जेस्ट इन्वेस्टर जापान जो है इंडिया के अंदर है। बहुत सारा इन्वेस्टमेंट भी जापान का है और जापान की जो बड़ी बड़ी कंपनियां है, होंडा हो गया, सुजुकी हो गया, सोनी हो गया, जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं इंडिया में प्लांट लगा के भी बैठी है। तो रिलेशन जो है बहुत ही अच्छा है। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं, जापान जो है एक समृद्ध कंट्री है। सबसे पहले तो वहां पे जो है पर कैपिटल इनकम बहुत ही अच्छी है, तो जो लोगों का जो परचेजिंग पावर है वो बहुत बढ़िया है जापान के अंदर। तो बहुत अच्छी चीजें, महंगी चीजें, क्वालिटी चीजें जापानीज लोग खरीदेंगे और इंडिया से हम लोग Export कर सकते हैं। हम बात करें जापान के एजुकेशन की, तो जापान का एजुकेशन बहुत ही अच्छा है। वहाँ पे एजुकेटेड लोग हैं, प्रोफेशनल लोग हैं, ये अच्छी बात है। जापान का जो है इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत ही बढ़िया है और जापान जो है बिजनेस फ्रेंडली क्या है कंट्री। और एक अच्छी बात एक्सपोर्टर के लिए मैं बता दूं कि जापान बहुत छोटा कंट्री है और वहाँ पे लैंड नहीं है, जो कल्टीवेट करना है फूड वगैरह तो लैंड नहीं है। और जापान जो है बहुत सारी प्रोडक्ट import करता है बाहर से, उसके पास बहुत सारे रिसोर्सेज नहीं है। जापान के खुद के बहुत सारे रिसोर्सेज नहीं है। वहाँ के पीपल हार्ड वर्किंग है, बहुत ही मेहनती है और बहुत अच्छा टेक्नोलॉजी वगैरह बहुत आगे है, बट वहाँ पे खुद के रिसोर्सेज नहीं है, जैसे कि स्टील हो गया, आयरन हो गया, कॉपर हो गया, फूड प्रोडक्ट हो गया, सी फूड हो गया, तो उसके पास खुद का इतना नहीं है। तो जापान जो है मोस्ट ऑफ सारी चीज़ें कंस्ट्रक्शन वगैरह के लिए फूड वगैरह सारा import करता है, तो इंडिया से हम लोग Export कर सकते हैं। जापान जो है इंडिया से import करने वाली कंट्री में नाइनटीन्थ नंबर पे आता है और इंडिया जितना Export करता है उसका 1.47% जो है जापान को जाता है। तो जापान हमारा दोस्त है, इंडिया का दोस्त है, आप वहां पे Export कर सकते हो। तो हम यहां पे बात करेंगे जापान के अंदर आप कौन कौन सी प्रोडक्ट Export कर सकते हो। तो पेट्रोलियम प्रोडक्ट जो है आप जापान के अंदर Export कर सकते हो। नेक्स्ट है केमिकल एलिमेंट्स एंड कंपाउंड जो है आप Export कर सकते हो। नेक्स्ट है fish fish fish. Yes, Japan के लोग दुनिया के अंदर सबसे ज़्यादा फिश खाते हैं, तो सी फूड का वहाँ पे बहुत डिमांड है एंड स्पेशली फिश का वहाँ पे बहुत डिमांड है। तो आप फिश जो है जापान को Export कर सकते हो, बहुत ही अच्छा डिमांड है फिश का वहाँ पे और ऑलरेडी इंडिया से बहुत अच्छा फिश Export हो रहा है, आप भी उसको Export कर सकते हो। नेक्स्ट है सिरामिक प्रोडक्ट आप Export कर सकते हो। नेक्स्ट है clothing and accessories. Yes, clothing and accessories जो है जापान अच्छा वाला लेता है, तो आप यहां से क्लोथिंग और एसेसरीज जो है जापान को Export कर सकते हो, क्योंकि जापान के अंदर तो खुद के क्लोथिंग वगैरह है नहीं, कॉटन वगैरह है नहीं, तो यहां से आप जो है क्लोथिंग वगैरह अच्छा जापान में Export कर सकते हो। वहां पे बाथ टॉवेल हो गया, होटल्स लाइन के सारे बेडशीट वगैरह हो गए, पिलो कवर हो गए, और जो क्लोथिंग जो ट्रेडिशनल क्लोथ्स वगैरह है जापान के वो भी आप यहाँ से Export कर सकते हो। नेक्स्ट टेक्सटाइल है, यान है, फैब्रिक है, वो भी आप Export कर सकते हो जापान के अंदर। नेक्स्ट है iron and steel product. Yes, Japan जो है आयरन एंड स्टील प्रोडक्ट भी लेता है, तो आप उससे भी Export कर सकते हो। नेक्स्ट है मशीनरी। जापान जो है टेक्निकली बहुत ही एडवांस कंट्री है। वहां पे क्या है, कोई भी चीज में वो लोग मशीन यूज करते हैं, कुछ भी काम करना है तो मशीन का यूज करते हैं। तो क्या है, तो मशीन की और एक इक्विपमेंट की वहां पे डिमांड है, आप Export कर सकते हो। नेक्स्ट आप Export कर सकते हो स्पाइसेस एंड हर्ब्स। और मैं आपको बता दूं, जापानीज लोग जो है हेल्थ कॉन्शियस लोग हैं, तो आपको क्या करना है, हेल्दी प्रोडक्ट, गुड प्रोडक्ट जो हर्ब्स वगैरह भी वो ज़्यादा यूज करते हैं, तो वो प्रोडक्ट भी आप Export कर सकते हो। आयुर्वेदिक प्रोडक्ट आप Export कर सकते हो। ऑर्गेनिक प्रोडक्ट जापान के अंदर आप Export कर सकते हो। जापान के अंदर ऑर्गेनिक प्रोडक्ट की आज के दिन में बहुत ही अच्छी डिमांड है, तो आप वो भी Export कर सकते हो। स्पेशली फूड Export के अंदर जापान के अंदर अच्छी अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि जो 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 फूड कंज्यूम होता है वो फूड बाहर से import होता है। जापान में लाइक सेवेंटी परसेंट जो है वीट का कोई भी प्रोडक्ट है वो import होता है बाहर से, तो आप वो भी प्रोडक्ट Export कर सकते हो। नेक्स्ट है, आप बच्चों की कोई भी प्रोडक्ट जापान के अंदर Export कर सकते हो, जैसे कि टॉयज हो गया, एजुके, एजुकेशनल इक्विपमेंट्स वगैरह हो गया। बच्चों को जो प्रोडक्ट की रिक्वायरमेंट है वो प्रोडक्ट आप Export कर सकते हो, क्योंकि वहां पे पर कैपिटल इनकम ज़्यादा है, वहां पे लोगों के पास स्पेंडिंग कैपेसिटी है, तो अपने बच्चों पे लोग खर्च करते हैं, तो आप टॉयज वगैरह भी Export कर सकते हो। इंडिया से टॉयज Export बढ़ रहा है, वो एक अच्छी बात है। नेक्स्ट, इंडियन सी फूड का बहुत ही अच्छा डिमांड है, स्पेशली श्रिम्प का। जापान के अंदर इंडियन श्रिम्प का बहुत ही अच्छा डिमांड है, तो आप श्रिम्प को भी Export कर सकते हो। जापान के जो है बड़े बड़े पोर्ट्स है, इसमें port of Yokohama, port of Nagoya, port of Kobe and port of Osaka, ये जो सारे पोर्ट्स है जापान के बड़े बड़े पोर्ट है और यहाँ से Export import जापान का होता है। ना आप बोलोगे कि सर हमें Export तो जापान में करना है, पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है बायर। तो जापान के अंदर बायर कैसे फाइंड करना है, तो मैं आपको बता दूं, जापान के अंदर सब लोग एजुकेटेड वगैरह हैं, इंटरनेट का यूज़ करते हैं, तो जो है बायर फाइंड करना जापान के अंदर ईजी है, बट राइट बायर को फाइंड करना ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो आपको बायर को फाइंड करना है जापान के अंदर, तो एक अच्छा ऑप्शन है, जापान के अंदर आप एग्जीबिशन का विजिट कर सकते हो। क्या करना है, जापान में जो भी एग्जीबिशन लगते हैं इंडस्ट्री के हिसाब से, जी गारमेंट हो गया, लाइक टेक्सटाइल के रिलेटेड एग्जीबिशन हो गया, फूड के रिलेटेड हो गया, मशीन के रिलेटेड हो गया, हार्डवेयर का हो गया, इंडस्ट्रियल हो गया, तो वो जो एग्जीबिशन वहां पे लगते हैं आप विजिट कर सकते हो, अपना स्टॉल भी वहां पे रख सकते हो और लोकल जापान के जो है बायर आप ढूंढ सकते हो। जैसे गारमेंट इंडस्ट्री के लिए जापान के अंदर एक एग्जीबिशन है जिसका नाम है फैशन वर्ल्ड टोक्यो। तो आप गारमेंट इंडस्ट्री में हो तो फैशन वर्ल्ड टोक्यो का क्या कर सकते हो, विजिट कर सकते हो। नेक्स्ट है बायर फाइंड करने के लिए जापान की जो लोकल चैम्बर ऑफ कॉमर्स है, जैसे कि जापान चैम्बर ऑफ कॉमर्स हो गया, तो उसका आप यूज कर सकते हो। उसको कॉन्टेक्ट करके आपको जो टारगेट मार्केट का लिस्ट चाहिए वो आप जापान से मंगा सकते हो। नेक्स्ट है जापान एक्सटर्नल ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन जेट्रो करके भी है, उसका भी आप कांटेक्ट करके आपको जो भी चाहिए वो हेल्प उससे मांग सकते हो और जो है आप बिजनेस कर सकते हो, बायर फाइंड कर सकते हो। जापान में बायर फाइंड करने के लिए एक लोकल का एक अच्छा साइट है जिसका नाम है Japan distributor, Japan distributor dot com करके वेबसाइट है, उसका आप कांटेक्ट करके वहां के इंपोर्टर का आप जो है लिस्ट निकाल सकते हो, वेबसाइट का नाम लिख सकते हो Japan distributor dot com. Next है वहां पे जो एसोसिएशन रहते हैं, जैसे गारमेंट एसोसिएशन हो गया, फूड एसोसिएशन हो गया, उसके भी जो है लाइक डायरेक्टरी वगैरह आप मंगा सकते हो और जो है बायर फाइंड कर सकते हो। और उससे भी एक प्रैक्टिकल वे है, आप जापान का डायरेक्ट विजिट कीजिए और जो बड़े बड़े उसके मार्केट है, जैसे कि फिश का मार्केट हो गया, गारमेंट का मार्केट हो गया, वहां पे जाके डायरेक्ट आप बायर को मिल सकते हो और डील डन कर सकते हो। तो जापान के अंदर आपको बिजनेस करना है तो क्या है, इंडिया और जापान के रिलेशन बहुत अच्छे हैं, इसलिए इजी है। हमारी गवर्नमेंट ट्राई कर रही है, एशियन कंट्री में आता है तो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है, प्रेफरेंशियल ट्रेड एग्रीमेंट है, और भी जो एग्रीमेंट करने की ट्राई कर रही है जिससे इंडिया और जापान का बिजनेस बढ़े। और एक अच्छी बात यह है कि चाइना और जापान जो है दुश्मन है, तो जापान जो है इंडिया का हेल्प ले रहा है और इंडिया जो है जापान का हेल्प कर रहा है और जापान का हेल्प इंडिया भी ले रहा है, दोनों अच्छे दोस्त बन गए हैं। तो एक अच्छी बात है, फ्यूचर में भी बिजनेस जापान के साथ अच्छा होने वाला है। और मैं आपको यहाँ पे बता दूं कि बहुत सारे इंडियन स्टूडेंट जो है जापान के अंदर पढ़ाई करते हैं और इंडियन लोगों की डिमांड जो है जापान के अंदर है, मतलब वहां पे काम करने के लिए लोग चाहिए, तो they are preferring Indians people. तो ये एक अच्छी बात है। तो यहाँ पे देखिए, वहां पे इंडियन जाएंगे तो इंडियन फूड कल्चर वगैरह भी जाएगा, इंडियन प्रोडक्ट की भी डिमांड रहेगी और जो सी फूड वगैरह जो वहां के लोग हैं वो तो प्रोडक्ट की डिमांड वहां पे है ही है। जापान एक अच्छा कंट्री है, आप उसमें Export कर सकते हो। और मोर डिटेल आप जानना चाहते हो जापान के बारे में तो आप जापानीज लैंग्वेज भी सीख सकते हो और जापानीज में आप बात करोगे तो बायर कन्विंस भी जल्दी से होगा। आप जापानीज लैंग्वेज सीख सकते हो और जापान के अंदर अच्छी तरह से जल्दी से आप सक्सेसफुल हो सकते हो, अच्छा Export जापान के अंदर कर सकते हो। और भी आपको Export import रिलेटेड कोई भी क्वेरी है वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए और नेक्स्ट वीडियो आप कौन सी कंट्री के ऊपर चाहते हैं या कौन से टॉपिक के ऊपर चाहते हैं वो भी आप कमेंट कर सकते हो। और प्रैक्टिकली आप Export import सीखना चाहते हो, गुजराती बिजनेसमैन से बिजनेस कैसे करना है वो सीखना चाहते हो, तो मेरा एवरीथिंग अबाउट Export import का जो ट्रेनिंग है आप ज्वाइन कर सकते हो, जिसमें आपको हमारा ऑनलाइन एग्जिम लर्निंग ऐप मिलेगा और हंड्रेड परसेंट आपको Export import सिखाया जाएगा। Let's go global together. Thank you.